जो युवा साथी हैं आज हमारे, उनमें स्ट्रेस दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, चाहे वो शिक्षा को लेकर, सामाजिक दबाव को लेकर हो, तो क्या आध्यात्मिकता उन लोगों के लिए कुछ मदद कर सकती है इन सब चीज़ों से बाहर आने के लिए?
देखिए, स्ट्रेस हम लोग बोलते हैं, एक बहुत कॉमन वर्ड है और हम उस टर्मिनोलॉजी को अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं। स्ट्रेस के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। आपको परिवार की वजह से स्ट्रेस हो सकता है, आपको कम आय की वजह से, कम इनकम की वजह से स्ट्रेस हो सकता है, आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हैं, आपको उसकी वजह से स्ट्रेस हो सकता है। लेकिन अगर हम इसको बहुत गहराई से सोचें, स्ट्रेस है क्यों, होता क्यों है? कारण है जिनकी वजह से होता है, लेकिन उन कारणों की वजह से भी क्यों होता है?
बिल्कुल।
मैं कारणों की बात नहीं कर रहा हूं, कारण तो एक हजार हो सकते हैं। मैं आपसे बड़ा हूं, मैं आपको कुछ बोल दूं, आपको अच्छा नहीं लगे, आपको स्ट्रेस हो गया।
जी। जी।
आपका अपने घर में झगड़ा हो गया तो स्ट्रेस हो गया।
जी।
सड़क पे कहीं मारपीट हो गई तो स्ट्रेस हो गया। हजारों हजार कारण हो सकते हैं, लेकिन उन कारणों की वजह से भी स्ट्रेस क्यों होता है वो हमें जानना चाहिए।
जी।
उसके एक या दो मुख्य कारण हैं। कारण एक है, लेकिन मैं दो इसलिए बोल रहा हूं कि थोड़ा अच्छे से समझ आ जाए। उसका कारण सिर्फ अहंकार है, ईगो है। और वो ईगो जब हर्ट होती है
जी।
तो स्ट्रेस होती है। आप परीक्षा में फेल हो रहे हैं, आपकी ईगो हर्ट हो रही है। आपका किसी से झगड़ा हो गया, आपकी बेइज्जती हो गई, आपकी ईगो हर्ट हो रही है। आपके माँ बाप से कुछ हो गया बात, आपकी ईगो हर्ट हो रही है। आपकी इनकम, आपकी आय कम है, आपकी ईगो हर्ट हो रही है। आप वो नहीं कर सकते जो दूसरा आदमी कर सकता है, आपकी ईगो हर्ट हो रही है। आप जो करना चाहते हैं उसमें सक्सेसफुल नहीं हो रहे हैं, आपकी ईगो हर्ट हो रही है।
जी, बिल्कुल।
और वो ईगो क्यों हर्ट होती है? पहली बात तो अहंकार, अगर अहंकार से छुट्टी मिल जाए तभी हमारे यहाँ बोलते हैं कि पाँच वाइसेस हैं, पाँच विकार हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, राइट? अहंकार को सबसे बाद में क्यों रखा गया है? क्योंकि सबसे मुश्किल चीज वही है खत्म करना। आप स्टेप बाय स्टेप एक एक को खत्म करके अहंकार को खत्म कर सकते हैं। और वो अहंकार, अब दूसरा प्रश्न है, पहला तो स्ट्रेस क्यों होता है, कारण नहीं मान पूछ रहे हैं क्यों होता है, वो तो हो गया अहंकार की वजह से। अहंकार हर्ट क्यों होता है? आपकी ईगो हर्ट क्यों होती है? उसके बहुत सारे कारण हैं। एक तो है एक्सपेक्टेशन, दूसरे से उम्मीद।
जी।
आप अपने घर में झगड़ा कर रहे हैं, जो मतलब आपका झगड़ा हो रहा है तो वो एक्सपेक्टेशन नहीं है, आपको किसी ने कुछ बोल दिया वो एक्सपेक्टेशन नहीं है, आपको स्ट्रेस हो गया।
बिल्कुल। जी।
आपका अपनी पत्नी से, अपने बच्चे से, बच्चे ने कुछ बोल दिया, आपकी ईगो हर्ट हो गई, तो एक्सपेक्टेशन की वजह से हो सकता है, जेलसी की वजह से हो सकता है, ईर्ष्या की वजह से हो सकता है। लेकिन जो सारे फसाद की जड़ है वो अहंकार ही है। कंपटीशन की वजह से हो सकता है, एक दूसरे से आगे बढ़ने की इच्छा। तो इन सब चीज़ों के ऊपर काम करना आध्यात्मिकता में ज़रूरी है, क्योंकि मनुष्य रूप में हम क्या चाहते हैं? आप शांति से बैठिए, आँखें बंद करके बैठिए, एक हफ्ते का प्रण ले लीजिए कि एक हफ्ता तक मेरे को जो है सिर्फ अपना मिशन ही ढूंढना है। What is the sole purpose of existence of my life? आप इसी पे काम करिए। एक हफ्ता लाइफ में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप अपना मिशन ढूंढिए, मिशन स्टेटमेंट लिखिए अपनी। हम कंपनियों की मिशन स्टेटमेंट्स लिखते हैं, कभी हमने सोचा कि हम अपनी मिशन स्टेटमेंट लिखें? भाई हम कहते हैं कि मेरी कंपनी का नाम ये, हमारा मिशन ये। अब किसी कोई कंपनी ले लो, कोका कोला ले लो, एलजी ले लो, सोनी ले लो, को, कोई वर्ल्ड की कोई भी छोटा बड़ा कॉर्पोरेट ले लो, सबका मिशन स्टेटमेंट है। एंड मिशन का मतलब है the sole purpose of existence. वो तो कंपनी है, नॉन लिविंग एंटिटीज है, उनकी क्या एग्जिस्टेंस? जिसकी एग्जिस्टेंस है हमारी इस जीवन में, कभी हमने सोचा कि हमारा मिशन क्या है? What is the sole purpose of existence? हम क्यों हैं?
तो उस दिशा में काम करने के लिए आध्यात्मिकता का रास्ता ज़रूरी है। आपको स्पिरिचुअल होना ज़रूरी है। आपको बॉडी कॉन्शियसनेस से, ईगो से, अहंकार से दूर होने के लिए वो एक मार्ग है आध्यात्मिकता का जो आपको वहाँ तक पहुँचने में मदद कर सकता है और तेज़ी से मदद कर सकता है।